हेलो गद्यार्थियों, टार्गर्ट वे लक्ष की इस नई वीडियो में आप सुभी का श्वागत है तो आज से केमिस्ट्री का नया चेप्टर, यानि की एल्डिहाइड, कीटोन, तथा काउर बॉक्सलिक अमलों जो है, वो इस्टार्ट किया जा रहा है तो यहां पर दनेजे सबसे पहले हैं अल्डिहाइड, के लिए आप लोग गयाद र giàखेगा, इसे हम लोग प्रदर्षित करते हैं आर, सी, एच, ओ से, यह होता है आपका अल्डिहाइड, इसके अलाववा कीटोन, इससे हम लोग प्रदर्षित करते हैं आर, शिन्गल बॉन jus CO, Shingle Bond, R से और इसके अलाववा है आपका Car Box लिख अमल यानि कि R, C, O, H यह होता है आपका Car Box लिख अमल यहाँ पर द्यान देजे जो LD है इससे आप ऐसा भी लिख सकते हैं द्यान देजे इससे आप चाहे तो ऐसा लिख देजे यानि कि R इसके अलाववा हो जाएगा C और इ यहाँ पर आपका एक Alkyl Summa उपस्थित होता है यानि कि Carbon Summa उपस्थित होगा इसके अलाववा द्यान देजे आपका कीटोन है कीटोन को आपके इस प्रकार से लिख सकते हैं कीटोन को द्यान देजे आप लिख सकते हैं इसमें R इसके अलाववा C यहाँ पर हो जाएगा R और यहां पर हो जाया का double bond O, यह होता है आपका ketone, ketone को जह हम लोग इस प्रकार से लिख शकते हैं, इसके अलावा carboxlic aml, इससे ध्हान देजे, इसमें है आपका R, इसके अलावा C, इसके अलावा ध्हान देजे, double bond O, और इसमें जो है एक OH समू उपच्छत होता है, तो यह आपका होता है carboxlic aml, यह होता है ketone, और यह आपका होता है aldehyde, अब ध्हान देजे, अगर यहां पर इस R के जेगे पर हम लोग अल्किल सम्मू का प्रयोग करने, तो अब इसके लिए ध्हान देजे, ध्हान, जैसे किमाल लेजे, R के जेगे पर हम लोग लिख देए CH3, त इस प्रकार से C, इसके अलावा देजे, double bond O, और इस R के जेगे पर लिख सकते है CH3, इस प्रकार से, और इसके अलावा इस में देजे, R के जेगे पर हो जाएगा CH3, C, double bond O, और single bond यहां पर हो जाएगा OH, इस प्रकार से, तो इन सभी में देजे, यहां पर यह एक सम्मू उ यहां पर विदान देजी इसमें भी उपस्थित है इसमें भी उपस्थित है तो यहां पर यह जो समू उपस्थित है इसे हम लोग बोलते हैं कार्बोनिल समू याद रखेगा इसे क्या बोला जाता है कार्बोनिल समू और यह समू जिस योगिक में उपस्थित होता है उन्हे आपको याद रखना है कि जिन योगिकों में जो है यहाँ पर सिंगल बॉंड सि यानि कि यह डबल बॉंड होगा है इसके लाव डबल बॉंड ओ यह जो है यहाँ पर जिन में उपस्थित होता है यानि कि यह होता है आपका कार्बोनिल समूर तो कार्बोनिल समूर जो है जिन योगिकों में उपस्थित होता है उन्हें हम लोग बोलते हैं कार्बोनिल योगिक यह अप लोग याद रखेगा और इसके लाओं यह भी याद रखेगा कि जो कार्बोनिल योगिक है इससे आप आग्जो योगिक भी बोल सकते हैं ये भी आप लोग याद रखेगा कार्बोनिल योगिक या फिर इन्हें आप बोल सकते हैं आग्जो योगिक जिसमें जो है कार्बोनिल ग्रूप या फिर बोल सकते हैं कार्बोनिल समूर या फिर इससे आप बोल सकते हैं ऐल्डी हाइड सम समोह जिसमें उपस्तित होता है वे कारबोनिय या फिर आजयो योगिक कहलाते है और इनका की सामाने सूत रहता है एक है यह यह यहाँ पर इनका सामाने सूत रहता है कैंणह 2&no इसके बारे में आप लोग याद रखेगा इसके हम आप उद्हा और single bond ये समू उपस्थित होगा ये आपका क्या होगा किटोन होगा इसके अलावा जिसमें COOH उपस्थित होगा वो आपका क्या होगा कार बॉक्स लिख अमल होगा तो अब धंदेजी तो वही यहाँ पर धंदेजी कारबोनिल योगिक के बारे में लिखा गया है कि वे 2NO होता है इसके अलावा CHO समू उपस्थित योगिक जो है वो अलडिहाइड इसके अलावा धंदेजी यहाँ पर COOH के निर्माण की विधियों के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहले धंदेजी इसमें एलकोहल के आक्षी करण द्वारा आक्षी करण का मतलब याद रखेगा ऑक्सीजन का जुड़ना या फर आप बोल सकते हैं हाइड्रोजन का निकलना यहाँ पर आप लोग याद रखेगा दोनों में से एक होगा या तो यहाँ पर आक्षीजन जुड़ेगा या फर हाइड्रोजन निकलेगा यह आपको याद रखना है यहाँ पर कि आक आक्षिकारक के रूप में जो है के टू सी आर्टू ओ सेबन यानि कि पोटेसियम डाइक्रोमेट इसके लावां हम लें के द्वारा अगर यहाँ पर इसका आख्षी कर आएक तो पहली स्थित में द्हान देजी अगर के टू सी आर्टू O सेबन प्लस है इसका मतलब अल्कोहल है प्रात्मिक अल्कोहल, जैसे कि मुआ लेज़े, R, यहाँ पर लेते हैं, CH2, इसके अलावा यहाँ पर OH, OH है, इसका मतलब इल्गोहल है, इसके अलावा यह OH समू, जिससे जुड़ा है, यानि कि जिस कार्बन से जुड़ा है, वो डारेक्ट यहाँ पर, एक ही कार्बन समू से जुड़ा होगा तो इससे हम लोग बोलते हैं 1 degree alcohol यह अप लोग याद रखेगा इसके बारे मैं आपको पहले बताया जा चुका है तो यह हो जाया गयाँ पर 1 degree alcohol तो अब दन्दिजी यह हुआ 1 degree alcohol तो जब यहाँ पर इसका हम लोग आक्सिकर कराएंगे तो देन देजे के टू सी आर्टू ओ सेबन प्लस एस्टू एससो फोर द्वारत तो इन दोनों की क्रिया से एक नौजाद आक्सिजन निकलता है इस प्रकार से तो अब देन देजी यह आक्सिजन जो है यहां से यह वाला हैड्रूजन और इसके अल्लाव यहां से यह वाला हैड्रूजन जो है ले जाएगा यहां से एक हैड्रूजन निकल जाएगा और एक हैड्रूजन यहां से निकल H2O यह निकल गया अब इसके लाओ धन्दीजी बचा क्या यहाँ पर अब यहाँ पर बच जाएगा R इसके लाओ धन्दीजी यहाँ पर आपका बचा C यहाँ से 1H निकल गया तो यहाँ पर 1H बच जाएगा इसके लाओ यहाँ से H निकल गया तो यहां पर बचा क्या O, यानि कि यह बन गया R-C-H-O, यानि कि आपका यहां पर यह बन जाएगा L-D-H-I-D, तो इस प्रकार से जो है L-D-H-I-D का निर्मार किया जाता है, तो यह हो गया आपका L-D-H-I-D, अब धन देजे, जैसे कि माल लेजे, इस R के जगे पर हम लोग Sumo का प्रियोग कर दे, तो इसके लिए के example देजोगे, जैसे कि माल लेजे, R के जगे पर आप यहां पर प्रियोग करते हैं CH3, इस प्रकार से ले सकते हैं, ठेंदीजे, जगे पर आप ले सकते हैं CH3 इतना हो गया इसके अलावा धन देजे आपको यहाँ पर दिया गया है CH2OH इतना आपको यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर जब इसका आप आक्सिकन कराएंगे तो यहाँ पर धन देजे K2Cr2O7 potassium dichromatis से बोलते हैं H2SO4 तो यहाँ पर यह नौजाद oxygen तो अब धन देजे सबसे पहले इसमें से यहाँ से एक hydrogen निकलेगा और यहाँ से एक hydrogen निकलेगा और यह वाला oxygen तो यहाँ से जो है H2O निकल जाएगा इस प्रकार से अब इसके अलावा धन देजे इसमें बचेगा क्या CHO तो यहाँ पर यह जाएगा CHO इस प्रकार से इससे हम लोग बोलते हैं acetaldehyde इसका नाम आप लोग याद रखेगा इससे बोला जाता है acetaldehyde यह आपको याद रखना है acetaldehyde इस प्रकार से जहाँ आप acetaldehyde का निर्मार कर सकते हैं इसी प्रकार धंदीजी यहाँ पर जैसे लिया गया था 1 degree अलकुहल अगर 1 degree के जगे पर हम लोग 2 degree अलकुहल का प्रयोग करें तो अग इसके लिए धंदीजी जैसे कि माल लेजे 2 degree अलकुहल में यहाँ पर लेते हैं R, CH, R, OH यहाँ पर धंदीजी यह O H समूँ जिस कारबन से जुड़ा है यहाँ पर डारेक्ट दो कारबन समूँ से जुड़ेगा इसलिए यह हो जाएगा आपका 2 degree अलकुहल तो यहाँ पर यह लिया गया है 2 degree अलकुहल अब धन्दिए टू डिग्री अल्कोहल का यहाँ पर हम लोग आक्सी करड़ कराएंगे यानि की के टू सी यार्टू ओ सेबन प्लस ह2SO4 द्वारा तो अब इसमें धन्दिजे इसमें भी उशी प्रकार से यहाँ से एक हाइड्रिजन निकलेगा तो इसका मतलब दन्दिजे जब यहाँ से दो हाइड्रिजन निकलेगे और यहाँ आक्सीजन तो यहाँ पर निकल जाएगा ह2O यह निकल गया इसके अलाब दन्दिजे यहाँ पर यह हो जाएगा आपका आर इतना इसके अलावाद दूसरा आर यह हो गया यहाँ पर क्या आजाएगा आपका C आजाएगा और इसके अलाओ यहाँ से H निकल गया तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आजाएगा आपका O तो इसका मतलब यहाँ पर बन जाएगा Ketone यहाँ पर यह बन जाएगा Ketone आप इसे दूसरे प्रकार से भी लिख सकते हैं आप इसे ऐसा लिख देजिए यानि कि R यहां पर हो गया C इन दोनों के लिए ध्हांदजी यहां से यहां से यहां दोनों के एक एक बॉंड फ्री हो गया इसका मतलब यह दोनों आपस में बॉंड बना लेंगे इस प्रकार से तो यह बन जाएगा R R यहाँ पर C, double, bound, O इस प्रकार से यह आपका हो जाएगा कीटोन तो इससे जो है इस प्रकार से भी लिख शक्ते हैं अब इसके लिए भी आप यहाँ पर एक example द्यान देजी जैसे कि द्यान देजी यहाँ पर K2, CR2, O7 प्लस H2, SO4 द्यारा जब यहाँ पर इसका आकसी कड़ कराएंगे तो यहाँ से हाइडूजन और यहाँ से हाइडूजन निकल जाएगा यानि कि यहाँ से निकलेगा आपका H2 और यह वाला O तो H2O निकल जाएगा इसके अलावाद हैं देजी यहाँ पर यह हो जाएगा CH3 यहाँ से यह एच और यहाँ से H निकल गया तो यह हो गया आपका CO इस प्रकार से तो यह जो बन गया है इससे हम लोग बोलते हैं एशिटोन याद रखेगा एशिटोन अगर इसका नाम लिखना चाहें तो आप नाम बता सकते हैं डाई मेथिल कीटोन याद रखेगा इसका नाम आप लिख सकते हैं डाई मेथिल कीटोन इस प्रकार से बाकि इससे बोलते हैं हम लोग यहाँ पर एशिटोन इसका नाम याद रखेगा इससे बूला जाता है acetone या फिर dimethyl ketone तो इस प्रकार से जो है आप यहाँ पर alcohol के oxy कर द्वारा जो है aldehyde इसके अलावा की ketone का निर्मान कर सकते हैं और यहाँ पर धान देजिए इसमें जो हम लोगों ने प्रयोग किया है यहाँ पर धान देजिए oxy कारक के रूप में k2 cr207 का प्रयोग किया गया है और साथ में अमल्यानी की h204 अब इसके बाद धेन देजिए अब इसके बाद second number में यहाँ पर धेन देजिए अगर oxy कारक के रूप में हम लोग यहाँ पर pdc या फिर pcc का प्रयोग करें इसके द्वारा यहाँ पर अगर oxy कराया जाए pdc इ pyridium dichromat याद रखेगा prayedidium dichromat इसके लाओ यहाँ पर वन डिग्री अल्कोहल लिया गया है वन डिग्री अल्कोहल जैसे कि हम लोग लेते हैं हमाल लेजिए CH3 इसके बाद है यहाँ पर CH यहाँ पर हो जाएगा OH यहाँ पर रंद जी यह हो जाएगा CH2 तो यह यहाँ पर लिया गया आपका वन डिग्री अल्कोहल यानि कि यह हो गया आपका वन डिग्री अल्कोहल तो अगर यहाँ पर आकसी कारक के रोप में हम लोग PDC का प्रयोग करें तो जब इसका यहाँ पर प्रयोग किया जाएगा तो इसमें ध्यांदेजी होगा क्या यहाँ से यह वाला हैड्रूजन निकलेगा और यहाँ से एक हैड्रूजन निकलेगा यहनि कि इससे जो है यहाँ पर H2 निकल जाएगा यहनि कि हैड्रूजन गैस यहाँ पर निकल जाएगी तो जब हैड्रूजन गैस यहाँ से निकल जाएगी तो इसका मतलब देज़े, यहाँ पर यह हो जाएगा CH3, इतना हुआ, एक hydrogen यहाँ शे निकल गया, एक hydrogen यहाँ शे निकल गया, तो इस carbon का एक bond free हो गया, और इस oxygen का भी एक bond free हो गया, तो इसका मतलब देज़े, यहाँ पर इससे आप ऐसा लिख सकते हैं, यानि कि C double bond O, यानि कि carbon और oxygen दोनों आपस में एक bond बना लेंगे, इसके अलावा यहाँ पर यह एक हो आ जाएगा, इस प्रकार से, तो यह यहाँ पर आपका बन जाएगा aldehyde, इससे आप ऐसा भी लिख सकते हैं, द्यान देजे, CH3, इसके अलावा CHO, यह यहाँ पर आपका बन जाएगा aldehyde, तो इस प्रकार से यहाँ पर aldehyde का निर्माड होगा, और अगर इसका oxygen हम लोग फिर से करा देंगे, तो इसका oxygen दुबारा कराने पर जो है, अब यहाँ पर बन जाएगा carboxylik अमले, यह अप लोग याद रखेगा, अगर इसका oxygen हम लोग फिर से करा देते हैं, तो इसका oxygen पर इसमें बन जाता है यहाँ पर carboxylik अमले, यह अनिकि जब इसका oxygen कराएंगे, तो यहाँ पर carbon और hydrogen की बीच में आकर एक oxygen जुड़ जाएगा, यहाँ पर यहाँ पर यह बनेगा CH3C double bound O, इस hydrogen और carbon की बीच में आकर एक oxygen जुड़ जाएगा, तो यह अप कर बन जाएगा car carboxylik अमले, यह अप लोग याद रखेगा, अगर इसका oxygen लोग दोबारा से करा देते हैं, तो यहाँ पर बन जाता है carboxylik अमले, यह हो जाएगा carboxylik अमले, इस पर कासे, अब धन दिजी यहाँ पर यह जो है 1 degree alcohol का प्रयोग किया गया है, अगर इसके जगे पर हम लोग 2 degree alcohol का प्रयोग करें, जैसे कि माल लेजिए CH3, CH3 यहाँ पर हो जाएगा आपका, CH यहाँ पर OH, अपकी बार यहाँ पर प्रयोग किया गया है 2 degree alcohol, और यहाँ पर जो oxygen कराया जा रहा है, वो PDC या फिर जो है PCC की उपस्तित में कराया जा रहा है, तो आप जान दिजे, एक hydrogen य यहाँ से निकल जाएगा आपका, तो जब H2 निकल जाएगा तो यहाँ पर बचेगा क्या CH3, इसके अलावा यहाँ पर दान देजे, यह carbon और यहाँ पर दान देजे, इस oxygen दोनों के एक एक bond free हो गया, तो यह दोनों आपस में bond बना लेंगे, तो इस प्रकार यहाँ पर यह यह बन जाएगा, कीटोन, तो यह अप लोग याद रखेगा, अगर 2 degree alcohol होगा, तो वहाँ पर बन जाएगा कीटोन, अब इसके बाद दान देजे, alcohol के V hydrogen करण द्वारा, इसका मतलब यहाँ पर hydrogen निकलेगा, इसके पहले आपको बतायागा था oxygen, जिसमें जो है oxygen यहाँ तो आपका निकलेगा, तो जैसे के दान देजे, यहाँ पर मान लीजे, हम लोग लेते हैं पहले 1 degree alcohol, 1 degree alcohol को आपको ऐसे लिख सकते हैं, दान देजे, CH, यहाँ पर यह हो जाएगा, CH3, यहाँ पर OH, इसके अलावाँ यहाँ यहाँ पर H, तो दान देजे, यह आपका है CH2, इस 1 degree alcohol को आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, तो यह हो गया आपका 1 degree alcohol, 1 degree alcohol, 1 degree alcohol मे आद रखने आपको, जो OH समूव है, वो direct एक carbon पर माON से जुडा होता है, यह जिस carbon पर मान से जुडा होता है, वो केवल 1 की carbon पर माण से जुडा होता है, इसले प्रकार धान देजे, अगर 2 degrees लेते हैं हम लोग तो टू डिगरी के लिए धांदीजी यह यहाँ पर कार्बन पर माणू इस से यहाँ पर यह ओएच समूज उड़ा है तो यह यहाँ पर जो है डारेक्ट तो दो कार्बन पर माणू से जुड़ा हो गया निकि यहाँ पर यहाँ पर तिसरा जुड़ेगा यानि कि CH 3 इस प्रकार से तो यह हो गया वं डिगरी टू डिगरी और इसके अलावा यहाँ पर यह हो जाएगा थ्री डिगरी अलकोノ इस प्रकार से यह हो गया आपका 3 degree alcohol तो अब धन्देजी अगर यहां पर इसका लोग V hydrogen करते हैं इसके लिए धन्देजी यहां पर V hydrogen कर जो होगा वो copper की उपस्थित में होगा और यहां पर जो temperature होगा वो 350 से लेकर जो है 700 degree Celsius के बीच होगा तो धन्देजी वी hydrogen निकल होगा तो एक hydrogen धन्देजी आपका यहां शे निकलेगा यहां पर धन्देजी एक hydrogen आपका यहां शे निकल जाएगा और एक hydrogen आपका यहां शे निकल जाएगा तो इसका मतलब धन्देजी इससे जो है आपका यहां पर H2 निकल जाएगा तो जब यहाँ पर दान देजे H2 निकल गया तो अब यहाँ पर बच्चा क्या आब यहाँ पर दान देजे एक तो आपका यह हो गया CH3 CH3 इस प्रकार से लिख सकते हैं इसके अलावा यहाँ पर हो गया C इतना हो गया इसके अलावा दान देजे यहाँ पर यह हो कि आपका H इस प्रकार से और यहाँ पर देंदेजी यह वाला O तो यहाँ पर देंदेजी इसका भी एक bond free होगा इसके लाओं इस carbon का भी एक bond free होगा तो यह दोनों आपस में bond बना लेंगे यहनि कि यहाँ पर double bond O इस प्रकार से तो यह आपका बन जाएगा aldehyde इस प्रकार से आपका बनेगा aldehyde इसी प्रकार ध्यान देजी जब यहाँ पर 2 degree alcohol से क्रिया कराएंगी तो यहाँ पर यह क्रिया भी जो है copper की उपस्थित में होगी temperature ध्यान देजी 350 से 700 degree Celsius तो यहाँ पर ध्यान देजी इसमें भी एक hydrogen यहाँ से निकलेगा और एक hydrogen यहाँ से निकलेगा यहाँ से जो है h2 निकल जाएगा तो जब यहाँ से hydrogen निकल जाएगा तो अब इसमें ध्यान देजी यहाँ पर यह हो गया आपका c इसके अलावा यहां पर यह दिया गया CH3, इतना हो गया, इसके अलावा यहां पर दंदेजी, यहां पर भी आपको CH3 प्रेयोग करना है, यहां पर दंदेजी, CH3, तो यहां पर यह हो जाएगा CH3, इस प्रकाश यहां पर हो गया, इसके अलावा दंदेजी, इस oxygen का एक bond free हो ज इसके अलावा जो यह 3 degree अल्कोहल है यहां पर यह जो है अल्डी है यह कीटोन का निर्माण नहीं करते हैं यह अप लोग याद रखेगा यहां पर जब काउपर इसके अलावा यहां पर लोग 350 से 700 तो यहां पर जो है अल्डी हाइड और कीटोन का निर्माण नहीं होता है यह अप लोग याद रखेगा है यहां पर आप बता सकते हैं कि अल्डी हाइड वा कीटोन का निर्माण नहीं होता है निर्माण नहीं होता है अब इसके बाद धन्देजी अगली विद्य है कारबॉक्स लिक हम लिके कैल्सियम लवड के सुष का आस्वन से अब इसके लिए धन्देजी जैसे कि हम लोग लेते हैं आपर कैल्सियम फॉर्मेट calcium format को आप इस प्रकाश से लिख सकते हैं देन देजे H COO इसके अलावा H C 00 और यहाँ पर CA यह हो जाएगा आपका calcium format यहाँ पर देन देजे आप calcium format के जो है दो अन लीजिए जिससे कि यहाँ पर एक ले लेजिए CA यहाँ पर दूसरा इस प्रकाश से लिख दीजिए O O C H इसके अलावाया पर भी O C H तो इस प्रकाश से देन देजिए यहाँ पर calcium format के दो अन लिए गए हैं और यहाँ पर इसका सुस्क आश्वन जो है वो 300 degree Celsius पर कराया जाएगा तो जब 300 degree Celsius पर इसका सुस्का आश्वन कराया जाएगा तो यहाँ पर देन देजिए यहाँ से यह तूटेगा है इस प्रकार से और इसके अलावा इधर भी देन देजिए यहाँ से देन देजिए यह इस जगे से तूटेगा ऐसे तो इतना आपका निकलेगा अब यहाँ पर देन देजिए यहाँ पर यह एच लिख देजिए इसके अलावा C हो गया एच हो गया इसके अलावा O तो यह बना ह C, H, O यहाँ पर भी देन देजिए H, C, H, O याँनि कि दूआ अलोग प्रकार से इसके अलावा देन देजिए यहाँ पर प्लस अब यहाँ पर देन देजिए C, A तो यहाँ पर लिखेंगे आप C, A इसके अलावा देन देजिए C, A के अलावा यहाँ पर C, O, 3 और यहाँ पर भी C, O, 3 इसका मतलब यहाँ पर आप लिखेंगे CO3 तो यहाँ पर आगे लग जाएगा तो इस प्रकार से यहाँ पर अगर इसके आप दो अड़ लेंगे तो यहाँ पर यह आपका जो बना है इसे बोलते हम लोग फार्मेलडी हाइड इसका नाम याद रखेगा फार्मेलडी हाइड तो यह हो जाया गए यहाँ पर फार्मेलडी हाइड तो यहाँ पर फार्मेलडी हाइड के दो अड़ प्राप्त होंगे इसे प्रकार यहाँ पर इसके भी दो अड़ प्राप्त होंगे इससे आप दूशे प्रकार से भी लिख सकते हैं अब इशे के प्रकार से लेख सकते हैं ते जहां पर दो अड़ प्रयोक किया गए अगर इसके जगे पर एक ही अड़ प्रयोक किया जाए यानि कि ह, C, O, इसके अलावा ह, C, O, और यहां पर जो है कैलसियम अगर इसका सुष का आस्वान हम लोग 300 डिगरी सेलसियम पर कराएं इस प्रकार से तो अब ध्यंदेजी यहां पर जो है यह इस जगे से तूटेगा और इसके अलावा यहां से इतना यह जो है निकलेगा तो अब ध् ह, C, इसको अलावा ह, HO, तो है यहां पर आप कग बनेगा ह, C, HO, इतना हो जाएगा और प्लस यहां पर देजी इश में जो है यहां पर क्या बन आप? CACO3 इसके अलावा तो यहाँ पर हो जाएगा CACO3 जैसे कि यहाँ पर दंदेजी यह CACO3 इसके अलावा C2O यह थे एक यह था तो यह बन गया था CO3 तो उस्छी परकार यहाँ पर दंदेजी जब इसके दो अड़ लिया गया थे तो इदर दो दो अड़ पर राप्त होए थे जब इसका एक अड़ लिया जाएगा तो यहाँ पर इन दोनों के एक एक अड़ पर राप्त होंगे यह यहाँ पर आपका हो जाएगा formaldehyde इस परकार से अब इसके अलावा धहन देजी अगर यहाँ पर हम लोग इसकी जगे पर जो है इसका नाम याद रखेगा इसे हम लोग बोलते है calcium format नाम याद रखेगा calcium format तो अगर हम लोग calcium format के जगे पर calcium acetate का प्रियोग कर देए अब धहन देजी दूसरा calcium acetate जैसे कि माल लेजे CH3 इसके बाद COO यहाँ पर हो जाएगा CH3 CHOO और यहाँ पर हो जाएगा CA तो यह होगा आपका calcium acetate इसके भी आप चाहे तो दोंड ले लीजे या फिर इसी प्रकार से एक ही लेजे तो जैसे कि यहाँ पर माल लेजे एक लेते हैं तो यह इतना होगा इसका जब यहाँ पर लोग सुस्क आश्वन कराएंगे 300 degree Celsius पर तो 300 degree Celsius पर धहन देजे जब सुस्क आश्वन कराया जाएगा तो इसमें धहन देजे यह जो है यहाँ शे टूटेगा इस प्रकार से इसके लावाँ यह निकल जाएगा इतना आपका यहाँ शे जो है यह निकलेगा तो अब धहन देजे इसमें बनेगा क्या यहाँ पर आपका बनेगा CH3 CH3 इतना हुआ इसके लावाँ धहन देजे single bond CO, CH3 तो यह आपको यहाँ पर बन जाएगा essay tone, इस से आप बोलेंगे आपर essay tone, इस प्रकार से तो इस प्रकार देजे जैसे कि यहाँ पर इसके दो अड़ी प्रयोग किए गया थे उस प्रकार से यहाँ पर इसके भी आप दोウाड़ीग कर सकते हैं वो अभी करी अब आप लोग स्वयम करिएगा अब इसके बाद धन्देजी अगली विद्य है कारबॉक्सलिक अमल के उत्प्रेर की अब घटन द्वारा तो अब धन्देजी इसके कि यहाँ पर लोग लेते हैं फार्मिक एशिड इसका शूत रोता है अब धन्देजी यहाँ पर इसके मिलोग दो आड़ लेते हैं ह, सी, डबल ओ, एच तो यह आपका हो जाएगा यहाँ पर फार्मिक एब नम आप लिख शकते हैं फार्मिक एब अमल और शूत प्रेंदेजी यहाँ पर उत्प्रेर की अब घटन द्वारा है तो प्रेजर के यहां पर मिलोग प्रयोग करेंगे MNO पर इसके अलावा temperature होगा 300 degree Celsius तो अब इसमें द्यान देजिए यह यहां से टूटेगा इस प्रकार से पर इसके अलावा यह जो है इस जगे से टूट जाएगा इतना आपका यहां शही निकलेगा तो अब इसमें द्यान देजिए यहां पर जो बच्चा हुआ इधर HC HO इससे आप लिख सकते हैं HC HO इतना हुआ इसके अलाव द्यान देजिए यह H2 इससे आप लिखेंगे H2O तो यह हो गया H2O इसके अलावा CO2 तो प्लस CO2 इस प्रकार यह जो आपका बनेगा यह बन जाएगा formaldehyde तो यह हो जाएगा formaldehyde इस प्रकार से जो आप aldehyde का निर्माण कर सकते हैं और अगर आप फार्मिक अमल की जगे पर जो है फार्मिक अमल से देंदेजी यहाँ पर प्लस H C O O H तो यहाँ पर देंदेजी और इसमें हम लोग उत्त प्रकार की अप घटन कर रहा हैं तो यहाँ पर उत्त प्रकार करेंगे M N O और यहाँ पर अपकी बार इसका temperature जो होगा वो 573 Kelvin होगा तो अपकी बार देंदेजी इसमें जो है यहाँ शेश प्रकार से तूटेगा और इतना यहाँ से निकलेगा सेम उस्छी प्रकार से तो यहाँ पर देंदेजी यहाँ पर यह बना आपका CH3 इसके लाओ यह हो जाएगा CHO CHO इतना हो गया प्लस H2O निकलेगा जैसे अब यह निकला था उससे प्रकार CO2 यह हो जाएगा तो यहाँ पर जो यह बनेगा यह बन जाएगा यह आप लोग याद रखेगा क्योंकि पेपर में वहाँ पर पूछा रखता कि फार्मेल दिएड बनाने की विद्वध बताईए तो इसका मतलब इस प्रकार से फार्मेल डिएड बनता है एसे टेल डिहाइड बनाने की विद्वध पूछी जा सकते तो वहाँ पर आपको इस भी दिखप्लियों करना है तो यहां पर यह बनेगा आपका Acetaldehyde इस प्रकाश से तो याद रखेंगा यहां पर कि जब Acetic Acid इसके लाओं फार्मिक एकिरिया होगी तो इसमें क्या बनता है आपका Acetaldehyde यह आप लोग याद रखेंगे यह आपका है Acetic Acid acetic acid और plus formic acid तो यह आप लोग याद रखेगा जब acetic acid और formic acid के क्रिया होगी तो क्या बनेगा acetaldehyde बनेगा आपका और इसके अलावा अगर acetic acid के ही हम लोग दो और उपरयोग कर दें जैसे कि माल लीजे द्यान देजियां पर CH3 इसके लावा CHH इसके लावा CH3 CHH और यहाँ पर उत्तपेर की अब गटन कराएंगे MNO और temperature रखते हैं यहाँ पर 300 degree Celsius तो अब द्यान देजिया अगर यहाँ पर इसके द्रोंड लेंगे तो यहाँ पर द्यान देजिया यहाँ चूटेगा इसके लावा यह इतना जो है यहाँ शे निकलेगा तो अब द्यान देजिया यहाँ पर बनेगा क्या CH3 इतना हो जाएगा इसके लावा CH3 तो CH3 CO CH3 इतना बना और यहाँ पर द्यान देजिया प्लस इसके लावा धन एकी तोन कि इस प्रकार से याद रखेगा अगर यहाँ पर हम लोग ऐससी टीक अंबल के दों ऩे एंड रगर कि चरहेंगे तो यहां पर बंजायगा एलोग याँ कि टॉन बन जाएगा तो यहां पर यहँ जाए acid chloride यानि कि यहाँ पर ले लेते हैं R, CO, CL यह हो जाएगा आपका acid chloride acid chloride हो गया यहाँ पर इसका up chain कराना है इसलिए यहाँ पर हम लोग प्रयोग करेंगे H2 और इसके बाद धंदेजी यहाँ पर उत्प्रेरक प्रयोग होगा PD इसके अलावा B, A, SO4 यह हो जाएगा उत्प्रेरक तो अब धंदेजी हम पर जब इसका up chain कराएंगे तो यह वाला bond यहाँ से तूटेगा इस प्रकार से जब यह वाला bond तूटेगा तो यहाँ से धंदेजी एक hydrogen आके इसके साथ लग जाएगा और एक hydrogen जो है इसके साथ आके लग जाएगा तो इसका मतलब धंदेजी यहाँ से आपका निकलेगा क्या यहाँ से निकल जाएगा यहाँ पर इसका आप चैन कराया जाए और उत्तप्रे रख यहाँ पर है पीडी यह फिर बीए एसो फोर तो यहाँ पर दन देजी यहाँ से यह बांट तूटेगा तो एक hydrogen आके यहाँ पर जुड़ेगा एक यहाँ पर जुड़ेगा यहाँ कि इससे निकल जाएगा HCl तो यह अब कर बन जाएगा C2H5 इसके अलावा CHO तो यहाँ पर दन देजी यहाँ पर कार्बन कितने दो और एक तीन तीन कार्बन के लिए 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 प्रोपेनल याद रखेगा प्रोपेनल तो यह यहाँ पर इसका आयूपेशी नाम हो जाएगा और इसके अलावा जिजो लिए गया था यह प्रोपेनोल लाइड इसका नाम याद रखेगा प्रोपेनोल लाइड अब इसके बाद अगली बिद्धान देजी इसका मतलब लीथियम अलूमिनियम हाइडुरेड या फिर इसके जगे पर आप लेख सकते हैं इसका लोग लेते हैं acid chloride यानि की R CO यहाँ पर हो जायागा Cl यह आपका हो गया acid chloride इसका यहाँ पर हम लोग अब chain कराएंगे lithium aluminum hydride द्वारा तो यहाँ पर lithium aluminum hydride द्वारा जो यहाँ पर इसका अब chain होगा तो आप दान देजे यहाँ से यह वाला साबोन तूटेगा तो यहां पर द्हों देजे एक Hydrogen यहां से और Hydrogen जो है के यहां पर जुड़ेगा तो इसका मतलब द्हों देजे यहां पर यह एचs-C-L निकलेगा और इसके अलावत द्हों द्हों देजी तो preparoh चैन हो रहा है यानि कि यहां पर जो है 2H का प्रयोग करेंगे यानि कि हैडोजन का प्रयोग करेंगे हम लोग तो एक एच जो है यहां पर इसके साथ आके जोड़ जाएगा और एक एच इसके साथ तो यहां पर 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 यहा यानि कि तो यहां से बांट टूटेगा एक यहां पर जुड़ेगा और एक हैरिजन यहां पर आपके जुड़ जाएगा तो इसका मतलब यहां से निकल जाएगा आपका HCl जब HCl निकल जाएगा तो यहां पर बनेगा CH3CHO यानि कि यह आपका बन जाएगा acetaldehyde acetaldehyde इस प्रकार से और यहाँ पर इससे आप लोग याद रखेगा acid chloride यहाँ पर इससे बोलते हैं तो इस प्रकार से जो हम लोग यहाँ पर aldehyde और ketone का निर्मार जो है कर सकते हैं अब इसके बाद next वीडियो में आप लोगों को इनके भौतिक शरूर करिएगा धन्यवाद